मेरे पास ना थोड़ी सी बची हुई इडली थी तो मैंने सोचा क्यों ना शाम का इसका एक हल्का फुल्का सा नाश्ता बनाया जाए, झटपट दो से तीन मिनट में लगभग बन के तैयार हो जाए। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं सोना, मैं रसोई घर में आप सबका स्वागत है। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरे पास ये सुबह की बची हुई सूजी की इडली है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। लेकिन ये लगभग मेरे पास चार से पाँच बज चुका था, तो मैंने सोचा क्यों ना इसका शाम का एक नाश्ता तैयार किया जाए। सो आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट है ये। तो ना इसके लिए हम एक तड़का भी तैयार करेंगे, तो मैं तड़का आपको बता देती हूँ। तो ये देखिए, तड़के में हम यहाँ पर ले लेंगे, बहुत ही बेसिक चीज़ें लेंगे, जिसमें रहेगा लगभग एक टेबल स्पून सरसों के दाने, एक टेबलस्पून जीरा, दो हरी मिर्च जिसे मैंने बारीक एकदम काट लिया है, और थोड़े से कड़ी पत्ते जो सबके घर में अवेलेबल होते हैं। बहुत ही जल्दी से नाश्ता तैयार हो जाएगा। तो ना यहाँ सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, इस इडली को हम लंबे लंबे स्ट्रिप में काट लेंगे। तो आप चाहे अपने मनपसंद शेप में इसे काटें, लेकिन ये सूजी का इडली है तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। इसे ना हम चलाते वक्त ही काफ़ी जल्दी से टूट जाएगा। तो मैं इस इडली का आप, आप चाहे तो दो ही हिस्सा करें या फिर एक का एक इडली का आप तीन हिस्सा करें मेरे जैसे। तो आप देख सकते हैं। तो मैं सेम प्रोसेस से और सारी इडली को भी काट लूँगी मैं। आप इसे नॉर्मल वाली इडली जो दाल चावल से बनता है ना, उसके उसका भी आप इस तरह से नाश्ता बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है ये ना। स्पेशली बच्चों के टिफ़िन के लिए तो बहुत ही अच्छा अच्छा ऑप्शन है ये। सो आप देख सकते हैं इसे मैंने लंबे लंबे स्ट्रिप में काट लिया। आप इसका फ्रेंच फ्राइज़ भी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता लगता है। अगर आपकी उसको भी उसका भी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। तो यहाँ पर हम तड़का बनाएंगे। तो यहाँ पर ना मैं एक पैन ले ली, नॉन स्टिक मैंने पैन लिया है। तो इसमें मैं लगभग एक से डेढ़ टेबल स्पून ना इसमें घी डाल दूँगी। आप इसकी जगह बटर या नॉर्मल तेल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसलिए मैं इसमें घी डाल रही हूँ। तो लगभग मैंने एक से डेढ़ टेबल स्पून मैंने इसमें घी डाल दिया है। और इसे घी ना जब हमारी अच्छी तरह से जब गर्म हो जाए तब इसमें क्या करेंगे ना, हम सरसों के दाने डाल देंगे। तो घी सरसों के डालने डालने से पहले मैं इसे एक बार अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं घी हमारा गर्म हो चुका है। तो इसमें आप सरसों के दाने डालेंगे। सरसों का दाना जब हम डालेंगे तो ना सरसों को हमें काफ़ी अच्छी तरह से तड़कने देना, नहीं तो इसका ना रॉनेस मुँह में आएगा तो अच्छा नहीं लगता है। तो इसे मैं अच्छी तरह से तड़कने दूँगी मैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी जीरा लगभग एक टेबल स्पून, छोटा वाला चम्मच से हमने इसे लिया है लगभग टीस्पून वाले इसमें से। अब हम थोड़े से कड़ी पत्ता डाल देंगे। कड़ी पत्ता आप चाहे तो उसे मतलब डायरेक्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कड़ी पत्ते के थोड़े छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। और साइड में हम डाल देंगे अब इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च, और इसे डाल के हम कुछ सेकेंड के लिए सौटे कर लेंगे। अब हम ये कटी हुई इडली डाल देंगे। आप चाहे तो इसे हल्के हाथों से इस तरह से चला के आप इसे पकाएं या फिर इसे आप टॉस भी करें, लेकिन यह सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा टॉस करना, क्योंकि इडली इतनी सॉफ्ट है कि नहीं जल्दी से टूट जाए, क्योंकि मेरी इडली लगभग आधे से ज़्यादा टूट चुका जब तक ये रेसिपी पूरा तैयार हो रहा था।
तो आप देख सकते हैं मैं इसी तरह से टॉस करते हुए इसे दो से तीन मिनट में एकदम एक ऊपर ना ब्राउन सा क्रिस्पी लेयर आने तक मैं इसे पका लूँगी। सो आप देख सकते हैं इसके ऊपर ना हल्का हल्का सा क्रिस्पी सा लेयर आ गया है। सो अब ना इसमें हम डाल देंगे क्या, अगर आप ना इसमें नमक थोड़ा और तेज़ खाते हैं तो इसके ऊपर से आप नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नमक इडली में ऑलरेडी है इसलिए मैं इसमें नमक नहीं यूज़ कर रही हूँ। और इस ना इस रेसिपी का सबसे स्टार Ingredient है ये Pav bhaji masala. Pav bhaji masala डालने से ना इसका टेस्ट और एकदम औसम आता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो इसमें Pav bhaji masala डालते तुरंत हमें इसे ना हल्का सा टॉस कर लेना। आप देख सकते हैं इडली मेरी काफ़ी ज़्यादा टूट चुकी है। हल्का सा टॉस करके तुरंत हमें गैस से उतार देना है, नहीं तो ना मसाले पूरे जल जाएंगे और टेस्ट एकदम बेकार सा हो जाएगा। सो फाइनली हमारा झटपट सा नाश्ता तैयार हो गया है। तो मैं इसे सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ, आप इसे हरी चटनी या सॉस के साथ भी सर्व करें। अगर आपको ये मेरी सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। Thank you.